Hello friends, welcome to Indian study. Indian study पर आपका स्वागत है। दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों के लिए ग्रामीण परिवेश का इंपॉर्टेंट टेस्ट लेकर के आया हूं, जो कि आपके आने वाले एग्जाम यूपी ट्रिपल एस सी लेखपाल के लिए बेहद इंपॉर्टेंट है। वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा, क्योंकि लास्ट में मैं आपसे क्वेश्चन भी पूछूंगा और उसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में बताना होगा। साथ ही साथ इस वीडियो की पीडीएफ डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम चैनल का लिंक दिया हुआ है, वहां से आप प्राप्त कर सकते हैं। पहला क्वेश्चन, हाल ही में किस राज्य ने सार्वजनिक और निजी संपत्ति के नुकसान की वसूली अध्यादेश 2020 पारित किया? तो किस राज्य ने पारित किया? तो सही आंसर हो जाएगा सर उत्तर प्रदेश राज्य ने। तीसरा ऑप्शन यहाँ पर आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन से आपका कि कुल खेती क्षेत्र से क्या तात्पर्य है? जल्दी बताइए, कुल खेती क्षेत्र से क्या तात्पर्य है? तो कुल खेती क्षेत्र से तात्पर्य हो जाएगा कि वर्ष में शुद्ध खेती किया गया क्षेत्र प्लस वह क्षेत्र जिसमें एक बार से अधिक खेती की गई हो, तो उसको हम कुल खेती क्षेत्र बोलते हैं। दूसरा ऑप्शन यहाँ पर आपका बिल्कुल क्या हो जाएगा दोस्तों, करेक्ट हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सी रूट क्रॉप नहीं है? जल्दी बताओ, निम्नलिखित में से कौन सी रूट क्रॉप नहीं है? तो सही आंसर आपका क्या हो जाएगा, ईख। ईख जो है ये एक रूट क्रॉप का उदाहरण नहीं है। दूसरा ऑप्शन यहाँ पर आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन के उत्तर प्रदेश में आवास विकास परिषद का गठन कब किया गया? जल्दी बताओ, उत्तर प्रदेश में आवास विकास परिषद का गठन कब किया गया? तो सही आंसर हो जाएगा सर वर्ष उन्नीस सौ छियासठ। तो वर्ष 1966 को उत्तर प्रदेश में आवास विकास परिषद का गठन किया गया। चौथा ऑप्शन यहाँ पर आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बता दूं दोस्तों, जैसे ही आप अनअकैडमी का लर्निंग ऐप प्ले स्टोर से डाउनलोड करोगे तो आपसे पूछेगा कि आपको कॉम्पिटेटिव एग्जाम की तैयारी करना है या आपको सिक्स से ट्वेल्थ तक पढ़ना है। तो मैं तो आपसे कहूंगा कि आप कॉम्पिटेटिव एग्जाम की तैयारी करना चाह रहे हैं, ठीक है। आप किसी भी कैटेगरी को सिलेक्ट कर सकते हैं, railway, bank, SSC, UPPSC, BPSC, RPSC, CPSC, कोई भी स्टेट पीसीएस को आप सिलेक्ट कर सकते हैं। जिस भी कैटेगरी को आप सिलेक्ट करना चाहें आप उसको सिलेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। जैसे मैं आपको UP UPSC CSC category choose कर लेता हूँ, मैंने चूज़ कर लिया। हिंदी में मुझे पढ़ना है तो मैंने इसको चूज़ कर लिया, ठीक है। किस भी एग्जाम के लिए प्रिपरेशन कर रहे हैं, हमने आगे बढ़ गए, ठीक है। अब ऐसा नहीं है कि आपने इस कैटेगरी को चूज किया है तो आप मेरे से नहीं पढ़ पाएंगे, जबकि मैं यूपीपीएससी कैटेगरी के अंतर्गत जो है वो पढ़ाता हूं। ये सब्सक्रिप्शन अगर आप लेना चाहें तो सब्सक्रिप्शन ले सकते हैं, ठीक है, क्योंकि अनअकैडमी और अनअकैडमी प्लस में बहुत ज़्यादा फर्क है, ठीक है। सब्सक्रिप्शन के बारे में भी मैं आपको बता दूंगा किसी और वीडियो में। तो आपके सामने इस तरीके का इंटरफेस आएगा, ठीक है। तो आपको मेरा नाम सर्च करना है, ठीक है। मेरा नाम क्या है, तारिक सरवर, तारिक सरवर, ठीक है, तारिक सरवर। तो मैं आपको मिल जाऊंगा। देखो तारिक सरवर, ये मैंने, ये मिल गया। ये मैं आपको यूपीपीएससी कैटेगरी के अंदर पढ़ा रहा हूँ, ठीक है। तो जैसे ही आप कोई भी क्लास होगी मेरी, ठीक है, जैसे ही आप किसी भी क्लास पर क्लिक करेंगे तो कोई भी आप मेरी क्लास पर क्लिक कर सकते हैं। मेरी सारी क्लास जो है वो बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट होती हैं। जैसे मैंने ग्रामीण परिवेश की ये अभी लेखपाल के लिए क्लास ली, ठीक है, तो इस पर जैसे ही सिलेक्ट करा तो आपसे वॉच क्लास, वॉच क्लास पे जैसे ही आप क्लिक करोगे तो यहाँ पर कोई ऑप्शंस नहीं आएगा, लेकिन आपके पास ऑप्शंस आएगा अनलॉक क्लास। अनलॉक क्लास क्यों करना पड़ेगी वो मैं आपको बता देता हूं।
क्योंकि आप मेरी क्लास पहली बार देख रहे होंगे, अगर आप पहली बार मेरी क्लास देख रहे हैं तो आपको मेरी क्लास को अनलॉक करना पड़ेगा। और अनलॉक कोड क्या है मेरा? Indian study. Indian study जो चैनल का नाम है वही मेरा अनलॉक कोड है, क्लास अनलॉक कोड। तो इसको अप्लाई करना, विदाउट स्पेस क्लास आपकी अनलॉक हो जाएगी, बिल्कुल फ्री ऑफ क्लास है, आराम से आप जो है वो देख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन से आपका कि राज्य में किस योजना का उद्देश्य निर्धनता उन्मूलन तथा आधुनिकीकरण का था? तो किस योजना का उद्देश्य था? तो सही आंसर हो जाएगा सर आपका छठवीं पंचवर्षीय योजना, दूसरा ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट। उत्तर प्रदेश में आवास बंधु का गठन कब किया गया? जल्दी बताओ। तो उत्तर प्रदेश में आवास बंधु का गठन कब किया गया? वर्ष उन्नीस सौ संतानवे को, चौथा ऑप्शन करेक्ट। कब किया गया? वर्ष उन्नीस सौ संतानवे को, चौथा ऑप्शन करेक्ट। उत्तर प्रदेश में चकबंदी योजना कब प्रारंभ की गई थी? जल्दी बताओ। उत्तर प्रदेश में चकबंदी योजना कब प्रारंभ की गई थी? तो वर्ष उन्नीस सौ चौवन में प्रारंभ की गई थी, तीसरा ऑप्शन करेक्ट। कौन सा सर? तीसरा ऑप्शन यहाँ पर आपका बिल्कुल करेक्ट। जमाबंदी से क्या तात्पर्य है? जल्दी बताइए, जमाबंदी से क्या तात्पर्य है? तो सही आंसर हो जाएगा सर जमाबंदी का तात्पर्य होता है भू अधिकारों के प्रलेख, दूसरा ऑप्शन करेक्ट। उत्तर प्रदेश में किस हिस्से में कृषि श्रम उत्पादकता सर्वाधिक है? तो ये पश्चिमी उत्तर प्रदेश में है, चौथा ऑप्शन करेक्ट। उत्तर प्रदेश का पहला बायोटेक्नोलॉजी पार्क कहाँ स्थित स्थापित किया गया? तो ये लखनऊ में स्थापित किया गया, तीसरा ऑप्शन यहाँ पर आपका बिल्कुल करेक्ट। उत्तर प्रदेश सरकार ने अल्पसंख्यकों की सूची में किस नए धर्म को जोड़ा? तो ये जैन धर्म को जोड़ा, दूसरा ऑप्शन यहाँ पर आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, हाल ही में उत्तर प्रदेश सरकार ने घरों के आवास पशुओं को रखने के लिए इच्छुक किसानों को प्रतिमाह कितने रुपए की घोषणा की? तो सही आंसर हो जाएगा आपका नौ सौ रुपये, तीसरा ऑप्शन करेक्ट। कितने सर? नौ सौ रुपये, तीसरा ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट। कृषि आय में लगे ट्रैक्टर की आवाज किस स्तर से अधिक नहीं होना चाहिए? नब्बे डेसिबल, तीसरा ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट। पूसा रसराज किसकी उन्नत किस्म है? पूसा रसराज किसकी उन्नत किस्म है? सही आंसर हो जाएगा सर ये खरबूजे की उन्नत किस्म है, पहला ऑप्शन करेक्ट। उत्तर प्रदेश में गेहूं की फसल की हेरफेर किससे की जाती है? ये धान से की जाती है, तीसरा ऑप्शन यहाँ पर आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। कितने प्रतिशत ग्रामीण परिवार की रसोई में परंपरागत लकड़ी, गोबर आदि में खाना बनाया जाता है? सही आंसर हो जाएगा पिचासी परसेंट, दूसरा ऑप्शन करेक्ट। केवल कितने प्रतिशत ग्रामीण परिवारों की रसोई में मिट्टी के तेल से खाना बनाया जाता है? देखो कितने बेहतरीन क्वेश्चन हैं, केवल एक परसेंट, तीसरा ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट। किसान चैनल का प्रधानमंत्री द्वारा कब उद्घाटन किया गया?
तो 26 मई 2015 को किया गया, पहला ऑप्शन करेक्ट। उत्तर प्रदेश का अठारहवां मंडल कौन सा है? बेहतरीन क्वेश्चन, अलीगढ़, दूसरा ऑप्शन करेक्ट। उत्तर प्रदेश में बालिका समृद्धि योजना कब प्रारंभ की गई? तो यह 2 अक्टूबर उन्नीस सौ संतानवे को प्रारंभ की गई। तीसरा ऑप्शन यहाँ पर आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। स्वाधार योजना संबंधित है किससे? जल्दी बताओ, स्वाधार योजना किससे संबंधित है? तो सही आंसर आपका क्या हो जाएगा? स्वाधार योजना ये संघर्षशील महिलाओं की सहायता करने से संबंधित है, दूसरा ऑप्शन करेक्ट। उत्तर प्रदेश में एक बीघा कितने बिस्से के बराबर में होता है? बेहतरीन क्वेश्चन बताया भी था मैंने। तो यह 20 बिस्से के बराबर में होता है, दूसरा ऑप्शन यहाँ पर आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। उत्तर प्रदेश में संयुक्त रूप से कृषि विभाग की स्थापना कब की गई? तो यह 1875 में की गई, पहला ही ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। गांव के नक्शे को क्या कहते हैं? देखो जरा, गांव के नक्शे को क्या कहते हैं? तो सजरा कहा जाता है। क्या कहा जाता है? सजरा। और लास्ट क्वेश्चन के उत्तर प्रदेश में कोविड नाइन्टीन का पूल परीक्षण शुरुआत करने की अनुमति कब की, कब मिली? तो इस क्वेश्चन का आंसर आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताएंगे। तो दोस्तों ये थे आपके 25 ग्रामीण परिवेश के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जो कि आपके आने वाले एग्जाम यूपी ट्रिपल एस सी लेखपाल के लिए बेहद इंपॉर्टेंट है। दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ दोस्तों वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दीजिएगा। तो दोस्तों फिलहाल की वीडियो में सिर्फ इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ दोस्तों वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और साथ ही साथ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, क्योंकि मैं रोजाना इसी तरह के वीडियोस आप लोगों के लिए लाता रहता हूँ। नमस्कार दोस्तों, जय हिंद, जय भारत।